Properties of determinant, जब भी हम डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो कुछ ऐसी प्रॉपर्टी या एट्रीब्यूट्स है जिसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं उसको आराम से इजीली करने के लिए। पहली चीज़ ये है कि अगर आप किसी भी रो या कॉलम को इंटरचेंज करते हैं, मतलब सारे रोज़ और सारे कॉलम्स को इंटरचेंज कर देते हैं, यानी अगर आपके पास एक मैट्रिक्स ए है और इस मैट्रिक्स का आप ए ट्रांसपोज निकालते हैं तो इसका जो डिटर्मिनेंट होगा और इसका डिटर्मिनेंट बिल्कुल सेम होगा। कहने का मतलब ये जो आपका रो है इसको आपने एक कॉलम बना दिया, इस रो को आपने एक कॉलम बना दिया और इस रो को आपने कॉलम बना दिया, यानी कि रो और कॉलम को आपने इंटरचेंज कर दिया, तो इससे डिटर्मिनेंट में कोई परिवर्तन नहीं होगा, ये डिटर्मिनेंट सेम ही रहेगा। अगली इसकी प्रॉपर्टी ये है कि अगर आप किसी भी एक रो को दूसरे रो में इंटरचेंज करते हैं या फिर जगह परिवर्तित करते हैं या कॉलम को परिवर्तित करते हैं, यानी कि उनकी जगह इंटरचेंज एक्सचेंज कर देते हैं, तो डिटर्मिनेंट जो होगा ओरिजिनल का और जो चेंज होके आएगा वो नेगेटिव हो जाएगा। कहने का मतलब ये है कि आपके पास ये एक रो है, ये रो वन है आपकी, उसको आपने यहाँ रो टू बना दिया और ये जो रो टू है यहाँ की उसको रो वन बना दिया, यानी इसकी जगह आपने चेंज कर दी, इसको यहाँ कर दिया, इसको यहाँ कर दिया, तो ये बनेगा। तो इसका जो डिटर्मिनेंट होगा वो इसके डिटर्मिनेंट का नेगेटिव होगा, यानी कि ये डिटर्मिनेंट जो भी आपकी, जैसे मान लीजिए डिटर्मिनेंट फाइव वैल्यू आती है, तो ये इंटरचेंज करने के बाद नेगेटिव फाइव आ जाएगी। उसको ऐसे लिखते हैं, रो को चेंज करना मतलब रो टू में चेंज किया गया है और रो वन को परिवर्तित किया गया है, दोनों साइड एरो लग रहे हैं इसमें। अगर कोई भी, अगर आपके पास डिटर्मिनेंट हो और उसमें कोई भी एक रो, मतलब रो और कॉलम किसी के से मल्टीप्लाइड है, तो आप ये कह सकते हैं कि पूरा का पूरा डिटर्मिनेंट के से मल्टीप्लाइड है। कहने का मतलब कि जैसे ये केवल एक रो है, ये के से मल्टीप्लाइड है, तो जो आपका ये वाला डिटर्मिनेंट आएगा वो के से मल्टीप्लाइड हो जाएगा। अगर मान लीजिए ये एक कॉलम होती, मैं अभी के हटा देता हूँ, और ये कॉलम होता और कॉलम ये एम से मल्टीप्लाइड है, तो इसका मतलब क्या हो जाए, एम इंटू, जैसे इस पूरे का, जैसे इस पूरे का डी है तो ये एम इंटू डी हो जाता है। कोई भी एक रो या कोई भी एक कॉलम किसी एक वैल्यू से मल्टीप्लाइड है। जैसे मैं आपको अगर बता दूं कि अगर मैं एक डिटर्मिनेंट निकालना चाहता हूँ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, टू फोर एट, यहाँ कुछ भी हो सकता है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, टू इंटू वन, ये टू इंटू टू और ये टू इंटू फोर, नीचे कुछ भी हो सकता है इसमें। तो आप ये टू जो है इसको के मान लीजिए तो इसको बाहर निकाल सकते हैं आप टू, तो अब बनेगा क्या आपका वन टू फोर, नीचे कुछ भी हो सकता है, लेकिन बताने का तरीका यह है कि ये पूरा जो डिटर्मिनेंट निकलेगा वो इस टू से मल्टीप्लाई हो गया, यानी कि के इंटू डी हो गया। इसी तरीके से आप ये ये कह सकते हैं कि अगर हमारा एम से मल्टीप्लाइड हो और ये वन बाय एम से डिवीजन हो, यानी आप खुद भी अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो बाहर डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि कई बार ऐसी ज़रूरत पड़ती है इसको मल्टीप्लाई करने की ताकि इसके बराबर हो जाए और ये कुछ डिटर्मिनेंट ज़ीरो वगैरह आ जाए। तो ये एक ही बात है, वन बाय एम से मल्टीप्लाई करके अंदर एम से मल्टीप्लाई है तो ये एम बाहर लेंगे तो एम बाय एम से वो डिवीजन हो जाएगा, तो अल्टीमेटली यही आ जाएगा। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है डिटर्मिनेंट की, वो आप देखिए कि जो पहला कॉलम है, ऐसे कोई भी कॉलम हो सकता है, ये ये कॉलम, ये जो कॉलम है वो यहाँ भी हो सकता था, यहाँ भी हो सकता था, इसको हम दो अलग-अलग मैट्रिक्स में रख सकते हैं। तो ये प्लस की ज़रूरत जगह अगर नेगेटिव भी होगा तो भी बात सेम है। क्यों? क्योंकि हमने क्या किया, ये, ये और ये, ये पहली मैट्रिक्स बन गई, और ये, ये और ये, ये तीसरी मैट्रिक्स बन गई, और बीच में क्या आ गया, प्लस का साइन। तो इसको हम अलग-अलग भी कर सकते हैं, यानी कि जब हम हमारे पास ऐसा मैट्रिक्स हो तो इसको हम कंबाइन करके ऐसा लिख सकते हैं, one plus x, B two plus y, A three plus z, क्योंकि बी ये वाला, ये वाला कॉलम और ये वाला कॉलम बिल्कुल सेम है। अब कोई भी एक रो को लीजिए आप, कोई भी कॉलम को लीजिए, उसमें आप अपनी मर्जी से कोई भी जोड़ घटा कर लीजिए, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कहने का मतलब मैंने ये एक, एक कॉलम लिया, और हमने कहा इस कॉलम में ये ए टू ए थ्री है, हम क्या करते हैं, हमारी मर्जी है, हमारी मर्जी है क्योंकि हमको कुछ ऐसा बनाना है कि ये इनके बराबर आ जाए, किसी तरीके से डिटर्मिनेंट निकालना हमारा आसान हो जाए। हमने कहा कि हम इस कॉलम को किसी एम से मल्टीप्लाई करेंगे फिर जोड़ेंगे, तो ये M B one, M B two, M B three हो गया। फिर हमने कहा नहीं, इसमें हम इसको किसी एन से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट भी कर देंगे, तो minus N C one, minus N C two, minus N C three. तो कोई भी, जैसे ये, ये कॉलम में जो परिवर्तन हुआ, ये आप किसी में भी कर सकते हैं, किसी भी रो में, किसी भी कॉलम में, तो ये आपकी मर्जी है, लेकिन सब में होगा। मतलब एक कॉलम का मतलब ये है कि इन सब में फिर परिवर्तन होगा। जैसे मान लीजिए इस, इस रो को लेके चलते हैं और ये काम करते हैं, तो इन तीनों में होगा ये परिवर्तन। यदि कोई भी दो रो या कोई भी दो कॉलम एक जैसी है तो डिटर्मिनेंट जीरो हो जाएगा। आप देखिए इसमें मैं एक आपको प्रॉपर्टी जो अभी हम डिस्कस की वो बताता हूँ। इसमें देखिएगा ये रो और ये रो बिल्कुल सेम है, तो हम क्या करेंगे, इस रो में परिवर्तन करते हैं आर वन में, क्या परिवर्तन करेंगे कि R one minus R three, ये आर वन है रो वन, ये are to है, ये आर थ्री है, तो ये क्या बनेगा देखिएगा, ए हमने इसमें परिवर्तन किया, इन दोनों को माइनस करेंगे, A one minus A one zero, B one minus B one zero और C one minus C one zero, बाकी ऐसे लिख दीजिए A two B two C two A one B one C one. अब इससे क्या हुआ, जब इसको खोलेंगे, अब इसकी अगली प्रॉपर्टी भी बता देता हूँ क्योंकि यहाँ से क्लियर हो जाएगा। अगर कोई भी एक रो या एक कॉलम ज़ीरो है तो डिटर्मिनेंट ज़ीरो होगा। यहाँ से और यहाँ से आप देखिएगा कैसे ये सही निकल के आता है। कैसे, मैं इसको खोल रहा हूँ, ज़ीरो इंटू जो भी अंदर आएगा, मतलब मैं इस, इस रो के हिसाब से खोल रहा हूँ, zero into something minus zero into something, क्या समथिंग है ये अंदर आपका बेसिकली माइनर्स आते हैं, प्लस ज़ीरो इंटू ये वाला। अब इसके अंदर मुझे कुछ लिखने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये ज़ीरो है ही। जब ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो, ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो, ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो। अब इसमें कुछ भी जोड़ते घटाते रहिए तो ज़ीरो आ जाएगा। तो कहने का मतलब कोई भी दो रो या दो कॉलम सेम है तो इसका मतलब ये है कि डिटर्मिनेंट आपका ज़ीरो है, और कोई भी एक रो या एक कॉलम आपकी ज़ीरो आ गई, इसका मतलब सीधा आप डिटर्मिनेंट को ज़ीरो लिख दीजिए। एक और प्रॉपर्टी है कि अगर ये डायगोनल मैट्रिक्स है, अगर ये डायगोनल मैट्रिक्स है, यानी आपके पास और जगह कुछ नहीं है केवल डायगोनल में वैल्यूज़ है, तो आपको कुछ नहीं करना है, सीधा इसका जो डिटर्मिनेंट है वो A into B into C, मतलब डायगोनल को मल्टीप्लाई कर देना है। जैसे मान लीजिए आपका डायगोनल ये है two three two zero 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 zero. अब ये अगर है इसका डिटर्मिनेंट निकालना है तो आपको सीधा इस इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देना है, two into three six, six two twelve, ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा।